हेलो गाइस तो सभी को जय हिंद। तो आज हमारा 22 जनवरी और अब हमारे एग्जाम को बचे हैं केवल 26 दिन। तो अब 26 दिन मात्र शेष रह गए हैं। तो इस 26 दिन पूरा जी जान लगा दी, जितना हो सके उतना मेहनत करिए। बस केवल पढ़ाई, रिवीजन और मॉक, पढ़ाई, रिवीजन और मॉक। मैं हर बार कहता हूँ रिवीजन और मॉक, क्योंकि ये रिवीजन और मॉक बहुत ज़्यादा जरूरी है। हम सबको पता है कि आज सोमवार है, सप्ताह का पहला दिन। तो आइए इस सोमवार को एक नए जोश के साथ शुरू करते हैं। तो अभी टाइम हो चुका है चार चालीस हो रहा है, तो अभी सुबह के चार चालीस हो गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैं सुबह सबसे पहले उठ के उठाता हूँ अपनी डायरी और इसमें लिखता हूँ कि आज पूरे दिन में मुझे क्या क्या करना है। तो आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जो ये नहीं करते होंगे। तो सही बता रहा हूँ भाई, अगर अभी भी छब्बीस दिन है, अगर आप डेली अपना टारगेट लिखते हैं कि आज मुझे ये ये करना है, तो आप अभी भी छब्बीस दिन में बहुत कुछ कवर कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से अगर आपको चीज़ें ज़्यादा करनी है और कम समय में करनी है तो आपको टारगेट बना के ही करना चाहिए, ताकि चीज़ें बहुत आसानी से कंप्लीट होती चली जाएँ। तो चलिए देख लेते हैं कि आज का हमारा टारगेट क्या है। तो हम सबसे पहले लगाएंगे मॉक टेस्ट। तो मॉक टेस्ट में हम यूपी पुलिस का फुल मॉक टेस्ट लगाएंगे, वो भी ऑफलाइन, इन दोनों की मदद से, ओएमआर और ये ऑफलाइन टेस्ट। तो हम एक फुल टेस्ट लगाएंगे, उसके बाद दो हिंदी का मॉक टेस्ट लगाएंगे, उसके बाद दो जीके का मिनी मॉक टेस्ट लगाएंगे, कम से कम दो हिंदी का, कम से कम दो जीके का ये मॉक टेस्ट लगाएंगे। और ये ज़रूरी नहीं है कि आप इसे कभी भी लगा सकते हैं, आप अपने हिसाब से दिन में जब आपको टाइम मिले तब आप इसे लगा सकते हैं। उसके बाद हम करेंगे कैलकुलेशन, 20 मिनट एक से लेकर 45 तक वर्ग लिखेंगे, एक से लेकर 30 तक घन लिखेंगे। इसके बाद हम हिंदी में बोलियां पढ़ेंगे कि कौन सी बोली का विकास कहाँ से हुआ है, कौन सी बोली कहाँ बोली जाती है, ये एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है। उसके बाद हम वर्तनी को लिख के प्रैक्टिस करेंगे। उसके बाद दो पर्यायवाची याद करेंगे। उसके बाद संस्कृत भिन्नार्थक शब्द को भी पढ़ेंगे आज। उसके बाद ज्ञानपीठ पुरस्कार के एक लेखक अज्ञेय जी के सारे कृतियों को याद करेंगे लिख के, अज्ञेय जी के सारे कृतियों को आज और कल दो दिन याद करेंगे। उसके बाद साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता सात लोगों को आज याद करेंगे। उसके बाद हम आते हैं जीके में। तो जीके में हम यूपी जीके की क्लास लेंगे यूट्यूब से, और उसके बाद संविधान, इतिहास, भूगोल, विज्ञान पढ़ेंगे। तो आप लोगों को एक चीज़ बता देता हूँ कि सबसे अच्छी जो किताब है रिवीजन के लिए, रिवीजन के लिए ये लूसेंट की है, सबसे जोरदार है। अगर आपके पास लूसेंट है और आप इसे रोज़ एक घंटे देते हैं तो बहुत जोरदार है। आप यहाँ से जीके, यहाँ से इतिहास, भूगोल, संविधान एकदम आराम से रिवीजन कर सकते हैं, बहुत जोरदार किताब है। तो आप हो सके तो यहाँ से रिवीजन कर लीजिएगा, बहुत जोरदार है। मतलब ये जो लूसेंट है ये जीके के रिवीजन के लिए बहुत जोरदार है मेरे हिसाब से। उसके बाद हम मैथ में अपना एक वीडियो खत्म करेंगे, उसके बाद पचास क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट लगाएंगे, और उसके बाद स्टैटिक में हम विमुद्रीकरण पढ़ेंगे, कल नहीं पढ़ पाया था। उसके बाद जुलाई के दिवस याद करेंगे और एशिया के दिवस के राजधानी और मुद्रा को रिवीजन करेंगे। और उसके बाद हम सबसे बड़ी बात करंट अफेयर, तो आज से हम करंट अफेयर पढ़ेंगे। तो हम सबसे पहले करंट अफेयर में क्या करेंगे, जो कुमार गौरव सर ने पढ़ाया है, पाँच घंटे का मैराथन लिया है, हम पहले उसको ख़त्म करेंगे। एक घंटे का दो से तीन दिन में उस पाँच घंटे को आराम से पहले ख़त्म करेंगे। तो हम करंट अफेयर में कुमार गौरव सर का सबसे पहले मैराथन वाला पाँच घंटे का क्लास ख़त्म करेंगे। उसके बाद हम करेंगे रिवीजन, और अगर कुछ टाइम बचता है तो हम कुछ एक्स्ट्रा करेंगे, नहीं तो ये था हमारा आज का टारगेट। तो आपकी तैयारी कैसे चल रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।